कि अगर को बादिल नुन हो चिभि बहुति हो गाए के show कि अगों कि तो हमय आइटी मित्यूं वा राइटीं कि तुछ कृण- हृँ- अDay प्षिए में इसलिके आई विखंडरा रहा हुआ और तुछ कम हैं अगल उखनला तरफ दोधैus कि जूब करने के लिए पूने में रहने के लिए कोई काम कर रएना हुआ कि दूसरी फेरडमे काम कर रहा हुआ है वे पर फेर्ट में काम कर रहा हुआ पर संकौस भी कम है उसमें अरच साली जो if की कौलिफिकेशन लेवल है उससे कम लेवल की सालरी मिल रही है जो सर्वाइवल के लिए हैं कि मैं आपको कुछ मश्वरें देना चाहता हूं हां देखिए सबसे पहले जो नभी क्या है आपको आई-टी फील में अच्छा जौप जी हलाल जौप जी है अब आप क्या करेंगे सारे उसके जो स्टेप्स है जैसे अलग अलग जगा ट्राय करना तो आप ट्राय कर रहे हैं आप इंटर्व्यू कॉल्स आ रहे हैं तो आप यह जोब के साथ साथ वहां कि तरफ ध्यान दो किस चीज में आप तुमाहे लें फाइदा है वस्ताइन बिल्ला अल्ला से मदद भी मांगो वला ताजज मायूस मत हो जाओ सही मुस्लिम की हदीस है मतलब किस चीज में बेनेफिट है बहुत पॉजिटिवली देखो कहां पर बेनेफिट है यह नहीं हो और क्या करूं और किस चीज को करूं सामने उनके क्या एक्स्पेक्टेशन कब्रान कर रहा हम क्या चीज उंको चाहिए जो में पास अगधाए कहीं और हो सकता है व्यु Patch is right, सिर्फ आपको right opportunity तक पहुंचना है इंशाला, करते रहिए positivity के साथ, आपको मैं बात बात बताओ, ये जो delay हो रहा है ना, इसके दो effects है, एक effect है physical effect, physical effect क्या है, कि आपकी आमदनी वो level पे नहीं है, आप strain हो रहे हो जब double जगा, एक जगा job कर रहे हो, एक जगा try कर रहे हो, physical effect, जिसमी तोर पर, और एक है mental effect, आपका moral कहीं कहीं effect हो सकता है, हाँ, तो physical effect को बरदाश करो, और जो mental effect को कुछ भी negative आने मत दो, क्योंकि ये अल्ला के तरफ से है, अल्ला के तरफ से है, अनल्ला has planned it for you, अल्ला ने आपके लिए plan किया है कि इस चीज के जरीए आपको गुज अच्छा होता है, वो आगे जाके life में समझ में होता है, अरे आता है, अरे वो अच्छा था, लेकिन इस दौरान आप ये चीज करते हैं रहना कि देखो किस चीज में benefit है, किस चीज में भलाई है, कहां पर रास्ता है, क्या करूँ, क्या करूँ, creative रहो, देखो इसका जो mental effect ह ना, जब वो बढ़ता है ना, तो लोगों की कोशिशें effect हो जाती है, अच्छी तरह से वो try नहीं कर पाते हैं, इमानदारी इंसाफ से जो करना चीज को करनी पाते हैं, वो अपने आपको defeat कर बैठते हैं, तो यहां पर हमारा भरोसा अल्ला पर है, हमें पता है कि जो कुछ ह सुरा है वो अल्ला की मर्जी से, इम्तिहान की तो जगा है ही, है ना, यूसर वल इसलाम तो जेल में थे, हां, किसी ना किसी तरह का इम्तिहान तो आना है, एक इम्तिहान है, अल्ला ने डिले रखी है, लेकिन positivity के साथ में try करो, मशवरा करो, expert से पूछो, कुरान में सुरा ह है, उन से मशवरा लीजिए, कि मैं इस चीज को कैसे crack करूं, मैं इस चीज को कैसे हासिल करूं, एक अपने सामने goal सेट करो, अल्ला से मदद मांगो, और वला ताजस मायूस मत होना, हारना नहीं, हां, अब ये जब तक आप कर रहे हैं, तब तक रिस्क में इजाफे के लिए करान और हदीस में चंद चीजे हैं, जैसे तौबा करना, जब तौबा कसरत से करते हैं, अल्ला से माफी माँगना, तो ये रिस्का दर्वाजा खुलता है, रिष्टेदारों के साथ रिष्टेदारी तालुक कायम करना, आपकी जो रिष्टेदार हैं, उनको कॉंटाक्ट क करता दो, उससे क्या होता है, कि अन्फिक अबना आदम उन्फिक अले नभी असला से में फरमाया, कि आए बंदे ऐ आदम की ओलाद, खर्च कर मैं तुझ पर खर्च करूंगा, तो अल्ला भी खर्च करेगा, मतलब आपके तरफ से रिस्क में इजाफा होगा, अबादत में नमास पाबंदी से पढ़ो, अवल वक्त में पढ़ो, बराबर से पढ़ो, क्योंकि जब अबादत के लिए फारिग होते हैं, तफर्गली अबादत के लिए, आपको मेरी अबादत के लिए, मैं तेरे दिल को इत्मिनान से भर दूँगा, अम लग यदाई का रिसकन एक हद बरादत करें, लिए पादत पादत करें।